Hi friends, online preparation with ARTI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इसमें हम बात करेंगे बिहार शिक्षा नियोजन नियुक्ति को लेकर के। और आपको पता है कि 18 सितंबर से जो है, 18 सितंबर से जो है इसके फॉर्म वगैरह भरे जाने थे, आवेदन किए जाने थे। यहाँ पे जो है एक लाख प्रारंभिक शिक्षकों की नियुक्ति का जो समय है, शेड्यूल जो है वो बदल दिया गया है। चलिए आइए पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम आपको देते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। साथ ही साथ में वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। चलिए पूरी इन्फॉर्मेशन देखते हैं आखिर न्यूज़ क्या है। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं जो न्यूज़ है हिंदुस्तान लाइव की है और पटना से ये न्यूज़ प्रकाशित की गई। आप देख ही रहे हैं कि शिक्षकों की नियुक्ति को आवेदन 18 से, जी हाँ, जो शिक्षकों की नियुक्ति करनी है उनके जो आवेदन है वो 18 से। लेकिन आगे जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है वो क्या है ये देख लेते हैं। तो देखिए, राज्य के करीब एक लाख प्रारंभिक शिक्षकों की नियुक्ति का जो शेड्यूल है वो बदल गया है। कैसे बदला है इसके बारे में बात करते हैं कि अब 18 सितंबर से नियुक्ति के लिए आवेदन लिए जाएंगे। जो आवेदन है वो 18 सितंबर से लिए जाएंगे जो पहले का था, लेकिन अगले वर्ष 16 जनवरी से अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों को नियोजन पत्र बांटे जाएंगे। आवेदन 18 सितंबर से लिए जाएंगे और जो नियोजन का पत्र है वो 16 जनवरी से बांटे जाएंगे। शिक्षा विभाग ने नियोजन कार्यक्रम में हुए बदलाव की अधिसूचना जारी कर दी है और इसी के मुताबिक करीब साढ़े आठ हजार नियोजन इकाइयों में नियुक्त की प्रक्रिया चलेगी। यानी जो नियुक्त की प्रक्रिया है वो साढ़े आठ हजार नियोजन इकाइयों में चलेगी, क्योंकि मालूम होना चाहिए कि 5 जुलाई को शिक्षा विभाग ने प्रारंभिक शिक्षकों के नियोजन का कार्यक्रम जारी किया था और इसके मुताबिक 26 अगस्त से 25 सितंबर तक आवेदन लिए जाने थे। ये पहले का शेड्यूल था, लेकिन अब जो शेड्यूल है वो बदल गया है। पहले 26 अगस्त से 25 सितंबर तक लिए जाने थे आवेदन, लेकिन अब आवेदन जो है वो 18 सितंबर से लिए जाएंगे, ठीक है, मतलब पहले कर दिया गया है। और जबकि नियोजन इकाइयों को 9 से 12 दिसंबर के बीच नियोजन पत्र बांटना था, लेकिन इस डेट को और कम कर आगे बढ़ा दिया गया। 9 से 12 दिसंबर की बजाय यहाँ पे 16 जनवरी कर दिया गया, ठीक है, यानी नेक्स्ट ईयर कर दिया गया। और पर जुलाई में जारी मार्ग निर्देशों को लेकर अभ्यर्थियों के ढेर सारे आवेदन शिक्षा विभाग को मिले और जिनकी समीक्षा विभाग द्वारा गठित कमेटी ने की और उनकी अनुशंसा पर कई बदलाव किए गए हैं। देखिए यहाँ पे एक अहम बात निकल के सामने आपकी आ रही है, मेन जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है उन लोगों के लिए, क्योंकि बिहार में शिक्षकों की भर्ती होने वाली है शिक्षक नियोजन के तौर पर, ठीक है ना।
और ये जो भर्ती हो रही है, ये भर्ती आपकी हो रही है प्रारंभिक स्तर पर, यानी प्राइमरी लेवल पर। और यहाँ पे के राज्य सरकार के द्वारा ये कह दिया गया है कि जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है वो इसके लिए वैलिड नहीं होंगे। वैलिड क्यों नहीं होंगे? क्योंकि उनका जो कोर्स है वो 18 मंथ का है, 18 महीने का है। एनसीटी के अनुरूप देखा जाए तो जिन लोगों ने दो साल का कोर्स किया है, टू ईयर का कोर्स किया है, वो वैलिड होंगे। लेकिन यहाँ पे मैं क्लियर कर दूँ, ऐसा नहीं है। यहाँ पे अगर हम CTET की बात करते हैं तो CTET का जब हम फॉर्म भरते हैं तो उसमें स्पेशल तौर पे रहता है कि जिन लोगों ने एनसीटीई के माध्यम से यदि डिग्री डिप्लोमा लिया है टीचिंग का तो 18 मंथ भी चलता है और ट्वेल्थ में 45 परसेंट होना अनिवार्य है, कंपलसरी है। तो यहाँ पे थोड़ी सी अड़चने जो है अटकलें लगाई जा रही हैं कि मेन रीज़न यही हो सकता है इसको आगे बढ़ाने का, क्योंकि राज्य सरकार के ऊपर दबाव ज़्यादा पड़ रहा है। एक बात मैं कहना चाहूँगी कि यहाँ पे फर्जी इस समय लेटर बहुत जारी किए जा रहे हैं। अभी एक फर्जी लेटर वायरल हुआ था एनसीटीई की तरफ से कि एनसीटीई ने कहा है कि सिर्फ दो साल वालों को लेना है, 18 मंथ का कोर्स मान्य नहीं होगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत सारे ऐसे न्यूज़पेपरों में, चैनलों में भी देखने को मिल रहा है। इस सबको मद्देनज़र रखते हुए राज्य सरकार ने इस कार्यक्रम को थोड़ा आगे बढ़ा दिया है ताकि उनको भी सोचने का टाइम मिले, विचार विमर्श का टाइम मिले कि वो क्या करें। NIOS DLED वालों को इसमें मौका दे या ना दे, जो एक बिहार में जो भी शिक्षकों की नियुक्ति होने वाली है। 16 जनवरी से चयनित अभ्यर्थियों को नियोजन पत्र बांटे जाएंगे और कमेटी की समीक्षा के बाद विभाग के नियोजन का शेड्यूल बदल दिया है। तो शिक्षकों के नियुक्ति के आवेदन 18 सितंबर से ही शुरू हो जाएंगे। अब यहाँ पे जो है आज नाइन है, अभी नाइन डेज हैं। हो सकता है कि आज आपके आवेदन करने के, अप्लाई करने के पहले शायद कोई गुड न्यूज़ आप लोगों को, यानी कि जो प्रारंभिक स्तर पे NIOS से जिन लोगों ने DLED किया है उन लोगों को मिल जाए। तो यहाँ पे राज्य के जो करीब एक लाख प्रारंभिक शिक्षकों की नियुक्ति होनी थी उसका शेड्यूल अभी चेंज कर दिया गया है। तो शायद एक रीजन इसमें जो है वो NIOS DLED भी शामिल है। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। आपका क्या मानना है, आप अपना राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में दें और जब भी कमेंट्स करें तो वीडियो को पूरा वॉच करें, इसके बाद आप कमेंट्स करें, कोई क्वेरी आप कर सकते हैं। तो आपका क्या मानना है कि क्या आपने जो NIOS से DLED किया है वो मान्य है या नहीं, हम आपसे जानना चाहते हैं। आपकी राय, आप अपने दिल की आवाज़ कमेंट्स बॉक्स में करें। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।